इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए खाएँ ये खट्टे फल। कोरोना काल में इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सबसे बेहतर विटामिन सी से भरपूर फलों और अन्य चीज़ों का सेवन करना चाहिए। कुछ ऐसे फल हैं जिनके सेवन से आपकी इम्यूनिटी मजबूत होगी। कीवी। कीवी में नींबू और संतरे से भी अधिक विटामिन सी मौजूद होता है। इसमें ऐसे खास गुण होते हैं जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं। इस खट्टे फल में विटामिन सी की मात्रा इतनी अधिक होती है कि इसे खाने से शरीर की प्रतिरक्षा प्रणाली पर भी सकारात्मक असर पड़ता है। इसमें विटामिन सी के अलावा ई भी होता है। साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट होने के कारण रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ावा मिलता है और फ्री रेडिकल से होने वाले साइड इफ़ेक्ट से भी शरीर को दूर रखता है। यह इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। संतरा। नींबू और संतरा में भी सबसे ज़्यादा विटामिन सी पाया जाता है। आप इसे फल के रूप में भी खा सकते हैं और जूस भी पी सकते हैं। नींबू पानी पीना भी इन दिनों बहुत ज़रूरी है। सुबह के समय एक गिलास नींबू पानी पीने से रोग प्रतिरोधक क्षमता मजबूत रहेगी। आंवला। आंवला में भी विटामिन सी सबसे अधिक होता है। यह इम्यूनिटी को मजबूत करने के साथ ही बालों, त्वचा और कई सेहत संबंधी समस्याओं से भी बचाए रखता है। आप इसकी चटनी बनाकर खाएं या कच्चा या फिर जूस पिएं, हर तरह से शरीर को फ़ायदा होगा। आंवला विटामिन सी का मुख्य स्रोत है। साथ ही इसमें आयरन, एंटीऑक्सीडेंट, फ्लोट आदि भरपूर होता है। इम्यूनिटी को बूस्ट करना चाहते हैं तो दिन में एक या आधा आंवला ज़रूर खाएं।